दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूँ Kuchisake-onna के बारे में, जिसे जापानीज फोक्स में एक ऐसा urban legend बताया गया है जो दूसरों को नुकसान पहुंचाता था। इसे एक ऐसी वुमन डिस्क्राइब किया गया है जिसके फेस पर एक सर्जिकल मास्क था और साथ ही एक बहुत बड़ी सीजर या कोई शार्प ऑब्जेक्ट। उसके काले घने बाल थे और इसकी आंखें बहुत सुंदर थी, सिवाय इसके मुंह को छोड़कर। लेजेंड्स के अकॉर्डिंग वो अपने विक्टिम से एक सवाल पूछती थी कि क्या मैं सुंदर हूँ? अगर उसने कहा नहीं तो वो उसे वहीं पर मार देती थी, वो भी उसके बड़े सीजर की मदद से। नहीं तो रात होने का इंतजार करती। जैसे ही रात का समय आता तो वो उस विक्टिम के सपनों में आकर उसकी जान ले लेती थी और अगर उसके विक्टिम ने हाँ कहा तो वो अपना सर्जिकल मास्क उतार कर फिर से वही क्वेश्चन पूछती थी और उसका मुंह दो हिस्सों में कटा हुआ था। इसके बावजूद विक्टिम ने ना कहा तो वो अपने वेपन से उसे उसी वक्त मार देगी, पर उसने हाँ कहा तो Kuchisake-onna उसके फेस को ठीक उसी की तरह दो हिस्सों में काट डालेगी। माना जाता है कि Kuchisake-onna से बचने के लिए उसके सवाल का जवाब ठीक ठाक देना यानी कि एवरेज, या फिर जान बचाकर भागने के लिए हार्ड कैंडीज से उसे डिस्ट्रैक्ट करना। Kuchisake-onna के urban legend को 17th से 19th century Japan के ईडो पीरियड में डिस्क्राइब किया गया है, लेकिन 1970 में कई न्यूज़पेपर और मैगजीन में बहुत से खबरें आने लगी कि एक औरत अपने हाथों में सीजर लेकर जापान की गलियों से गुजरने वाले बच्चों पर हमला करती है जो स्कूल से अपने घर आ रहे होते थे। Legends and variation. Legends के मुताबिक Kuchisake-onna एक औरत थी जिसे उसकी पूरी लाइफ में म्यूटिलेट यानी टॉर्चर किया जाता था क्योंकि उसके मुंह पर एक बहुत बड़ा स्कार था। वही कुछ वेरिएशन में इसे एक समुराई की वाइफ कहा गया है। ये ज्यादातर घर अकेली रहा करती थी क्योंकि समुराई लड़ाई के कारण घर से दूर हुआ करता था। इसके कारण कोचिसाके के एक दूसरे आदमी के साथ अफेयर हुआ। जब ये बात उस समुराई को पता चली तो वो बेहद गुस्से में आकर उसने अपनी स्वॉर्ड से उसके मुंह को दो हिस्सों में काट दिया। एक दूसरा वर्जन कहता है कि उसके मुंह को उन औरतों ने काटा था जो कोचिसाके की खूबसूरती से जला करती थी। उसके मौत के बाद ऐसा माना जाता है कि वो एक बदला लेने वाली आत्मा बन गई जो एक सर्जिकल मास्क से अपने फेस को कवर करती थी। टेल्स में कोचिसाके के पास एक बहुत बड़ी सीजर या नाइफ होती थी जिससे वो अपने विक्टिम को मारा करती थी। इस urban legend के कारण एक वक्त जापान में ऐसा आया था कि जापानीज स्कूल के टीचर अपने सारे स्टूडेंट को घर छोड़ा करते थे। ये लेजेंड इतना फेमस हो गया कि कई सारे मांगास एनिमे में इसे दिखाया जाने लगा। लेकिन दोस्तों, अगर ये आपके सामने गलती से आ जाए तो आप इसके सवाल का जवाब दोगे?
या फिर मिल्खा सिंह की तरह बहुत तेजी से भाग जाओगे। भाइयों और बहनों, अगर वीडियो सच में आपको पसंद आता है तो एक कमेंट कर देना, क्योंकि इससे पता चल जाता है कि कोई तो मेरी बनाई वीडियो को देख रहा है। तो इस संडे का कोटा हुआ पूरा, मिलते हैं अगले।